आजकल सोशल मीडिया पर सितारों के आपस में भिड़ने का सिलसिला चल पड़ा है। कुछ दिन पहले किसानों के मुद्दे पर कंगना और दिलजीत के बीच तीखी बहस हो गई। रविवार को भी एक बार फिर ऐसा ही नजारा देखने को मिला। फिल्म अभिनेता Anil Kapoor और निर्माता निर्देशक Anurag Kashyap ट्विटर पर भिड़ गए। पहले दोनों एक दूसरे से मजाक करते रहे, लेकिन बाद में धीरे धीरे बात तंज कसने पर पहुंच गई और आखिर में दोनों आपस में भिड़ने लगे। दरअसल Anil Kapoor ने वेब सीरीज दिल्ली क्राइम के एमी अवार्ड मिलने पर खुशी जाहिर करते हुए ट्वीट किया, मैंने पहले भी एक बार कहा था और मैं फिर से कहूंगा क्योंकि वे इसके लायक है। बधाई हो टीम दिल्ली क्राइम, हमारे लोगों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिलने से अच्छा लगा। इस पोस्ट में उन्होंने दिल्ली क्राइम की अभिनेत्री शेफाली शाह को भी टैग किया। Anil Kapoor के इस ट्वीट पर Anurag Kashyap ने मजाक करते हुए लिखा, कुछ योग्य लोगों को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिलने पर अच्छा लग रहा है। वैसे आपका ऑस्कर किधर है? नहीं, अच्छा नॉमिनेशन। इस पर जवाब देते हुए Anil Kapoor ने एक तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, आप ऑस्कर के सबसे करीब आए हैं। स्लमडॉग मिलियनेयर को टीवी पर ऑस्कर जीतते हुए देख रहे हैं, तुमसे न हो पाएगा। अनिल की ये बात सुनकर Anurag भी चुप नहीं बैठे। उन्होंने जवाब देते हुए लिखा, हैंड मी डाउन फिल्मों के के, के, के किंग को कहते हैं, क्या आप इस फिल्म के लिए भी दूसरी पसंद नहीं है? इसके जवाब में अनिल ने लिखा, हैंड मी डाउन और पिकअप अप में ध्यान नहीं देता, काम ही काम है, तुम्हारे जैसे काम खोजते समय बाल तो नहीं नोचने पड़ते। इस पर Anurag ने चुटकी लेते हुए कहा, सर आप बालों के बारे में बात नहीं करते, आपको तो अपने बालों के दम पर रोल मिलते हैं। इस पर अनिल ने जवाब दिया, बेटा तुमको मेरा जैसा करियर पाने के लिए सीरियस स्किल्स चाहिए, ऐसे ही नहीं चल रही हमारी गाड़ी चालीस साल से। अंत में Anurag Kashyap ने एक तस्वीर साझा करते हुए लिखा, ठीक है सर, गुड बाय, रोइए मत। इसके जवाब में Anil Kapoor ने लिखा, मेरे रोने का एकमात्र कारण यह है कि मैं इस फिल्म को आपके साथ करने के लिए सहमत हूँ, लेकिन चिंता मत करो, ये मेरी आखिरी हंसी है।